जय हिंद एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं अनुज आप सभी का स्वागत करता हूं आपके RWA परिवार पर। तो आप सारे बच्चे जल्दी से लाइव आ जाएंगे, शुरुआत करेंगे आज का सेशन। प्यारे बच्चों, आज हम लोग कवर करेंगे आपका प्रैक्टिस सेट, जो आपका Indian Navy Tradesman का एग्जाम है, इसको लेकर के एक बहुत ही शानदार और बहुत ही अच्छा प्रैक्टिस सेट लेकर के चलेंगे। देखिए क्या होता है कि प्रैक्टिस जो अभ्यास है हमारे लिए बहुत काम है, मतलब बहुत काम आता है। आप कहीं भी किसी भी चीज की एग्जाम की, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं और आपने अगर उसका अभ्यास नहीं करा, उसके प्रैक्टिस क्वेश्चन नहीं लगाए, तो चीजें आपसे नहीं हो पाएंगी। मतलब आप उस चीज को सॉल्व नहीं कर पाओगे। जब आप एग्जाम में बैठोगे तो पेपर अच्छा नहीं जाएगा, ये बात बिल्कुल सच है। तो अभ्यास बड़ा जरूरी है कि हमने जो पढ़ा है उससे सीखे तो सही कि हम उसको, हमने जितने भी क्वेश्चंस को लगाए हैं, जितने भी कॉन्सेप्ट्स को लगाए हैं, उनके ऊपर हम लोग क्वेश्चन को कर पा रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। अच्छा, बहुत अच्छी बात आपकी इस क्लास की ये होने वाली है कि कोई भी बच्चा ये ना समझे कि अरे यार मैंने तो ये कॉन्सेप्ट पढ़ा नहीं, मेरे से कैसे होगा। बस यही चीज आप अब बहुत ध्यान से सुनना। कोई भी ऐसा क्वेश्चन आपके बोर्ड पर आया हुआ, कोई भी ऐसा क्वेश्चन, चाहे आपने पढ़ा हो या ना पढ़ा हो, विश्वास कीजिएगा जब मैं बोलूंगा कि समझ आया तो आप सिर्फ एक ही बात बोलेंगे मन से कि हाँ सर आ गया समझ में, ये वाला तो क्वेश्चन हमें आ गया। अब हम डेली प्रैक्टिस सेट करेंगे, डेली हम 25 क्वेश्चंस कवर करेंगे, बिल्कुल एज it is जैसा नेवी का पैटर्न है, ठीक है, जो आपका एग्जाम का पैटर्न है उसके हिसाब से डेली 25-25 क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो मान लीजिए आपने 30 सेट करे, ठीक है, तो 30 सेट अगर आप 25 से मल्टीप्लाई करेंगे तो लगभग आप देखिए कि 750-800 क्वेश्चन आपके तैयार हो जाएंगे। और उन क्वेश्चन के बिहाफ पर कॉन्सेप्ट मैं बताता हुआ चलूंगा, आप उससे बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करोगे, ठीक है। मान लो मैंने आज आपको एक कॉन्सेप्ट बता दिया तो आपने कॉन्सेप्ट दिमाग में रख लिया, हाँ बिल्कुल सही है, अब जो है हम इसके ऊपर कितने भी क्वेश्चन कर सकते हैं, राइट। तो बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे तरीके से आपको चलना है, मजा आएगा, पूरा ध्यान लगा करके करना। और मैं आप लोगों से अब ये बोलता हूं कि सारे लोग तैयार हैं, कमांडोज पलटन तैयार हो, सारे बच्चे एक बार यस सर बोल दीजिए, मजा आएगा, पक्की बात है। चलो अब देखिए हम यहां पर पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं आप सभी लोगों के लिए। ये रहा पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। अच्छा, इस क्वेश्चन से पहले आपको एक बात और बताता हूं कि आप सभी लोगों का जो टाइम टेबल है वो सुन लीजिए। पूरी प्रॉपर क्लास आपको हमारे चैनल पर मिल रही है। जैसे सुबह आपकी 11 बजे क्लास होती है रोहित सर की रीजनिंग की, जो कि हो चुकी है, और उसके बाद जीए जीएस की क्लास आपकी जीके जीएस की क्लास पारुल मैम ले रही हैं, जो कि 12 बजे हो रही है। उसके बाद 1 बजे, जैसा कि अभी समय चल रहा है, तो मेरी क्लास है, और मेरी क्लास के मतलब जब रात होगी आपकी तो 8 बजे क्लास होगी आपकी राकेश सर की। तो इस तरीके से चारों सब्जेक्ट आपके पूरे हम लोग यहाँ पर कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये टाइम टेबल आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा और इसको ध्यान से नोट कर लीजिएगा टाइम को। अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो प्यारे बच्चों, पहला क्वेश्चन हमारे सामने है, बिल्कुल बिंदास होकर के, टेंशन फ्री होकर आंसर करिए। चलो।
आंसर करो। पहला क्वेश्चन हमारे सामने हमारे स्क्रीन पर ये रहा। बिंदास होकर के आंसर करना है, बिल्कुल भी नहीं घबराना, मस्त होकर के आंसर करिए। शाबाश बेटा, बिल्कुल कवर होगा, टेंशन मत लो, सब कवर होगा, उसकी चिंता मत करो आप। आंसर करो मस्त होकर के, कोशिश करिए आंसर करने की सारे बच्चे। यस आंसर देखो, अब इसका मतलब, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ आज ये विजय पाटिल मेरी पहली क्लास है आपके प्रैक्टिस सेट में, बहुत बढ़िया। बी आपका ऑप्शन आ रहा है, बहुत सारे लोगों का आंसर आ रहा है बी, बी आपका आंसर आ रहा है। चलो देखेंगे इसको, बहुत शानदार। देखो यही फायदा है आप लोगों के साथ प्रैक्टिस करने का, बहुत बढ़िया। आपस में आप सारे लोग कंपटीशन करके रखिए, पहले से पहले आंसर देने की कोशिश करिए। Very nice. अब समझ लेते हैं कि हमारी क्लास में दो तरीके से बच्चे हैं, जिसको ये कॉन्सेप्ट आता है, ठीक है, उसको मैं नाम दे देता हूं ए, और जिसको कॉन्सेप्ट नहीं आता उसको मैं नाम दे देता हूं बी। अब ए वाले ने तो आंसर कर दिया, बी वाला सोच रहा है अरे यार मेरे से तो हुआ नहीं, मैं क्या करूंगा। अब आप बहुत ध्यान से सुनना और मेरी हर एक बात को बहुत ध्यान से समझते हुए चलना, ठीक है। देखो बच्चों क्या है कि ये जो कॉन्सेप्ट है आपका, ठीक है, वो कॉन्सेप्ट है आपका नो सूनर और देन का। क्या कॉन्सेप्ट है आपका? नो सूनर और देन. कंजंक्शन में पेयर होते हैं, जैसे no sooner than, hardly when, scarcely when, ठीक है। तो नो सूनर देन का जो मतलब होता है वो क्या होता है? जैसे ही वैसे ही, जैसे ही वैसे ही, राइट। क्लियर हो रही है बात? एग्जामिनर आपको क्या करेगा, नो सूनर के साथ हमेशा आपको लगा करके देगा ये डब्ल्यू एच ई एन वाला वेन, ठीक है, वेन लगा कर देगा आपको। जबकि सही बात तो ये है कि वेन का यूज, अब देखो इससे रिलेटेड और क्वेश्चन आपके क्या कैसे बन सकते हैं। हार्डली के साथ आप वेन का यूज करते हैं, स्कार्सली के साथ आप वेन का यूज करते हैं। हार्डली स्कार्सली के साथ किसका यूज किया जाता है? वेन का यूज किया जाता है। सभी को बात समझ में आ रही है? तो हमें यहां पर तीन क्वेश्चन हमारे तैयार हो गए कि हार्डली के साथ वेन, स्कार्सली के साथ वेन और नो सुनर के साथ देन. इसका मतलब क्या होता है? जैसे ही वैसे ही। जैसे अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, आ, बहुत बढ़िया एग्जांपल आपको देता हूं मैं, आ, ये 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 नए पेज पर देता हूं, नए पेज पर एक एग्जांपल देता हूं, है ना। No sooner had I entered the room when when the light went off. अब आप मुझे बताइए कि यहां क्या गलती है मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारे दोस्तों, बताओ यहां पर क्या गलती आपको नजर आ रही है, बताओ। क्वेश्चन कह रहा है कि जैसे ही मैं कमरे में एंटर किया वैसे ही लाइट चली गई। बताइए क्या आंसर होगा आपके इस क्वेश्चन का। शाबाश। देखो हर क्वेश्चन को अच्छे से समझते हुए चलेंगे, ये नहीं कि क्वेश्चन आया इसमें ऐसे हो गया हटा दो क्वेश्चन को, नहीं, पूरा समझना है बिल्कुल बेहतरीन तरीके से। देखो आप सभी लोगों ने आंसर करा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सभी का आंसर यहां पर क्या आ रहा है, देन आ रहा है, बहुत बढ़िया। तो अब ऐसे ही आपको क्वेश्चन सॉल्व करते हुए चलना है। यहां पर आपका क्या होगा, व्हेन नहीं होगा, देन हो जाए। बात समझ में आ रही है सभी लोगों को, क्लियर है बात? चलो क्लियर है। तो पहला क्वेश्चन क्लियर हुआ। हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। पहले उसके बाद हेड हो गया, जी जी, अभी उसके ऊपर बात करेंगे, ठीक है। क्लियर हो रही है बात आप सारे बच्चों को? अब देखो, अब आप मुझे खुद बताओ, सबको समझ में आया? यस यस, क्लियर है बात? ऐसे हम लोग लेकर के चलेंगे, हर एक क्वेश्चन को आपको इसी तरीके से बताया जाएगा, ठीक है ना। बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारे सामने। Unless you don't obey your elders you will not succeed in your life. बहुत बढ़िया, चलो भाई जी बताइए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने कह रहा है unless you don't obey your elders you will not succeed in your life. Next question बताइए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, ऑप्शन ए आपका आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, A, very nice, very nice, very nice. अब देखो इसका कॉन्सेप्ट क्या है, अनलेस, अनलेस और अनटिल, ये अपने आप में कैसे वर्ड हैं, नेगेटिव हैं, इसलिए आप कभी भी इनके साथ, इनके साथ नॉट का यूज नहीं करते। आप लिख लेंगे अनलेस और अनटिल के साथ, यहां पर मैं हिंदी में लिख देता हूं, के साथ, के साथ नॉट नहीं आता। जो बच्चे हिंदी माध्यम से हैं वो चाहे तो मेरे को सुन के लिख लेंगे, चाहे तो देख कर लिख लेंगे, ठीक है। अब आप देखिएगा, अब आपके क्वेश्चन में यही तो कर दिया उसने, उसने यही तो करा है कि अनलेस के साथ यहां पर आप देखेंगे तो नॉट का यूज कर दिया, ठीक है। आपको इसको हटाना पड़ेगा। आप कैसे हटाएंगे इसको, आप इसको हटा दीजिए। सेंटेंस हमारा कौन सा है, देखो अगर आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस पढ़ा है तो मैं आपको बता देता हूं, अगर आपने प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस पढ़ा है, नहीं पढ़ा तो अभी समझ लीजिए प्रेजेंट इंडेफिनिट। देखो मेरी आदत यह है कि बच्चों को जहां तक क्लियर ना हो वहां तक ले जाने की। जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि वह क्रिकेट खेलता है, सुनना जरा बहुत ध्यान से, मेरी बात को सुनते रहना वरना दिक्कत हो सकती है। ही प्लेज क्रिकेट, राइट।
इसका मतलब क्या हुआ, वह क्रिकेट खेलता है। लेकिन अगर मुझे बोलना है कि वह क्रिकेट नहीं खेलता तो मैं क्या बोलूंगा, he does not, he does not play cricket. तो यानी कि हमें एक बात समझ में आई। अच्छा, इसका अगर मैं प्लूरल बनाना चाहूं, मैं ही की जगह पर दे का यूज कर लूं, यहां पर लिख के दिखा देता हूं, they do not, they do not play cricket. बहुत ध्यान से समझिएगा, ठीक है। मान लो ये हमारा ए हो गया, ये हमारा बी हो गया और इसके बाद हमारा यहां से ये सी हो गया। अब आप एक चीज देख रहे होगे, बहुत ध्यान सुनना, यहां पर मैंने यूज किया है डज not, यहां पर मैंने यूज किया है do not. तो प्यारे बच्चों, टेंस टॉपिक में जब हम प्रेजेंट डेफिनेट टेंस पढ़ते हैं तो सिंगुलर के साथ नेगेटिव यानी कि नकारात्मक वाक्यों में आप डज not का यूज करते हो, और अगर वो प्लूरल है, जैसे यहां तो ही सिंगुलर है, एक वचन है, यहां ये प्लूरल है, तो आपने do not का यूज करा है। यही बात यहां पर की गई थी, यू के साथ do not का यूज करते हैं। अब आपको इस नेगेटिव वाले को पॉजिटिव बनाना था, तो आप क्या करोगे, दे प्ले क्रिकेट, बिल्कुल सही, ऐसी तो बोलोगे। अगर मैं आपसे कहूं कि नेगेटिव है इसको पॉजिटिव बनाओ, तो क्या लिखोगे इसको पॉजिटिव में, they, they play, they play cricket, right. अब हमें इसी वाले को पॉजिटिव बनाना है, तो कैसे बनाऊंगा, अनलेस you don't ओबे, तो ये मैं हटा दूंगा, बन जाएगा अनलेस you ओबे। लेकिन इसका मतलब वही है, जब तक तुम ओबे नहीं करते अपने एडल्ट्स का, you will not, अपने जीवन में कभी भी तुम, अ, कामयाब नहीं हो सकते, सफल नहीं हो सकते। बात समझ में आई सब बच्चों को? देखो यही मैं आपसे कहता हूं कि अगर आप एक एक क्वेश्चन को, मैं आपसे यही कह रहा हूं कि अगर कोई भी क्वेश्चन मेरे सामने आया तो मेरे बच्चों अगर मुझे दो तीन स्लाइड, चार स्लाइड, पांच स्लाइड भी भरनी पड़ जाए ना, बिल्कुल ऐसे ही, तो मैं ऐसे ही समझाऊंगा बच्चों को। ये नहीं कि बस नॉट हटा दो अगला क्वेश्चन। आप आर डब्ल्यू ए पर हैं, यहां पर आपको हर चीज अच्छे तरीके से समझाई जाएगी। ये प्रैक्टिस सेट है आपका, ठीक है ना। प्रैक्टिस सेट में आपको इतना बताया जा रहा है, समझ में आ रही है बात आप लोगों को? तो ये चीज आप लोग बहुत ध्यान से सुनेंगे और डरना नहीं है, मजा आएगा आप लोगों को। बहुत बढ़िया, शाबाश, है ना बेटा। बिंदास होके बड़ो, मस्त होकर के, कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं। अब इतने समझाने के बाद हर बच्चों को समझ में आ गया होगा, है ना। रिपीट कर देते हैं, किलर बॉस, चलो सुनो। अनलेस you don't, यहां पर हमने बताया कि मैं शुरुआत कर देता हूं, अनलेस और अनटिल के साथ कभी भी नॉट का यूज नहीं किया जाता। ये वो क्वेश्चन है, पेपर आउट वाले क्वेश्चन है जो आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बहुत छांट कर क्वेश्चन लाया हूं मैं आप लोगों के लिए, देखना आप। तो मैंने बताया नॉट का यूज नहीं करते, मुझे सिर्फ ये हटाना था, मगर उसके लिए मैंने आपको बहुत सारी बातें बताई कि कैसे हटता है, do not कहाँ यूज होता है। Do not होता है आपका इंडेफिनिट के नेगेटिव में, तो वो उसको कैसे हटाएंगे, उसको ऐसे हटाएंगे। They do not play cricket को हमें पॉजिटिव बनाना था, यहाँ पर ये रब हो गया है, they do not play cricket को हमें पॉजिटिव बनाया था तो क्या बनाया, दे प्ले क्रिकेट। उसी तरीके से हमारा ये, एक बार आप दोबारा सुन लीजिएगा, है ना बेटा, क्योंकि जब टीचर पहली बार समझाता है ना तो बहुत ध्यान से हमें सुनना चाहिए, क्योंकि वो पूरी जान लगाता है। अगला question, as it came to a stop the conductor called over in a loud voice. अगला क्वेश्चन हमारे सामने हमारे स्क्रीन पर ये रहा, आप लोग थर्टी सेकंड लीजिए, थर्टी सेकंड में अपना आंसर देने की कोशिश करिए। कम ऑन, शाबाश, बताओ, शाबाश बेटा बताओ। वेरी नाइस, वेरी नाइस, <clears throat> बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ जी, कम ऑन। कह रहा है as it came to a stop the conductor call over in a loud voice. देखो यहां पर जो एरर है वो वोकैब से संबंधित एरर है, जिसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, सिर्फ आपको याद करना था। प्यारे बच्चों, कॉल ओवर गलत इसने लिख रखा है, कॉल ओवर हम लोग नहीं यूज करते, ये आपका गलत है, ठीक है। हमें यहां पर बोलना पड़ेगा कॉल आउट। कॉल आउट का मतलब होता है to speak loudly, to speak loudly. मान के चलिए जैसे आप बस में जाते हैं, जब बस में ट्रेवल करते हैं तो क्या होता है, आपका स्टॉपेज आ गया, ठीक है। अब आपका स्टॉपेज आ गया, जैसे ही आपका स्टॉप आया उसने बोला as it come to a stop the conductor call out in a loud voice, एकदम उसने बोला, जैसे ही आपका स्टॉपेज आया कंडक्टर ने बोलना शुरू कर दिया। क्या बोला कंडक्टर ने कि भाई मेरठ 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 मेरठ, हापुड़ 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 हापुड़। तो जैसे ही आपका स्टॉपेज आता है कंडक्टर बहुत तेज बोलता है। क्या वो ऐसे बोलेगा मेरठ हापुड़ वाले, ऐसे बोलेगा? ऐसे बोलेगा तो कैसे काम चलेगा? तो वो क्या करेगा, बहुत जोर से बोलेगा। बहुत जोर से बोलने के लिए क्या यूज करोगे, कॉल आउट, यानी कि टू स्पीक लाउडली, बहुत ऊर्जा के साथ बोलना, बहुत ताकत के साथ बोलना, है ना। चलो चलो चलो, हंस गए हैं, हंस गए, समझ गए इसका मतलब है। चलो अच्छी बात है। अब प्यारे बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो कितनी बढ़िया बात है आपकी, हमने तीन क्वेश्चन करे एरर के, क्योंकि आपके एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन आपको एरर के देखने के मिलेंगे। फिर उसके बाद आपका अगला सेक्शन हो सकता है फिल इन द ब्लैंक्स का। तो फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चन आपके सामने है, आंसर करिए बढ़िया से। अभी तो मैं आपको बहुत सारी चीजें बताऊंगा, टेंशन मत लो, सुनते रहिए, बहुत बढ़िया बढ़िया चीजें आपको मिलेंगी। आप, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप तीस दिन ये सेट करके देखिए, मैं कह रहा हूं उसके बाद तीस दिन के बाद मैं आप लोगों के लिए दस बारह घंटे की एक मैराथन क्लास लेकर के आ जाऊंगा, टेंशन मत लेना, आगे जाकर हम लोग प्लान करेंगे बढ़िया बढ़िया। और फिर उसके बाद मैं कह रहा हूं आपके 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 एग्जाम में पंद्रह से बीस क्वेश्चन आपको अपनी क्लास से देखने को मिलेंगे, बाकी तुम्हारी मेहनत है। पंद्रह से बीस क्वेश्चन इन क्वेश्चन सेट से मिलेंगे। और बताओ, और और क्या करूं आप लोगों के लिए?
देखो अब आप जरा क्वेश्चन को ध्यान से सुनो तो आपको एक बात यहां समझ में आएगी। उसने बोला the big stone monument right was the only dash the lost travel remembered. अब देखो यहां पर क्या था कि ये बोला गया है कि भाई मान लो the lost travel traveller remembered, मतलब कोई आदमी खो गया, तो उसने क्या कहा था, उसने एक इशारा किया, एक बड़ा सा स्टोन था, है ना, वॉज द ओनली डैश, मतलब सपोज कीजिए मैं, मेरे को जाना था और मैं रास्ते में खो गया, तो मैंने बताया, जो लोगों ने मेरे से पूछा कि भाई आप कहाँ से हो, कहाँ थे, कहाँ आप जो है बस वाले ने आपको कहाँ उतार दिया, तो मैंने उसको बताया कि यार मुझे वैसे तो नहीं पता, लेकिन एक बहुत बड़ा सा एक स्टोन था वहां पर, बिग स्टोन था। तो या फिर ऐसा समझ लीजिए कि मुझे जहां जाना था, मैंने बताया कि यार मेरठ शहर में, क्योंकि मैं मेरठ से हूँ, तो मेरठ शहर में मुझे नहीं पता यार कौन सी कॉलोनी है, लेकिन हाँ इतना पता है कि वहां बहुत बड़ी बिल्डिंग थी, उस बिल्डिंग के ऊपर बहुत बड़ा किसी ने जो है एक स्टैचू बना रखा है कबूतर का, ऐसे मैंने बोल दिया। तो क्या होता है, जैसे सपोज कीजिए मुझे आपके घर आना है, बच्चों सुनना जरा ध्यान से, और एक एग्जाम्पल और समझो, तो आप क्या बोलेंगे कि सर आप आ जाइए हमारे घर पे, मैं बोलूँगा कौन से शहर में रहते हैं, आपने बोला सर मेरठ में रहते हैं, मैंने कहा कहाँ रहते हो जी, कि शास्त्री नगर में रहते हैं। अच्छा आप शास्त्री नगर में रहते हो, अच्छा शास्त्री नगर में कोई लैंडमार्क बताइए। याद आ रहा है आपको, याद आ रहा है? बहुत जगह आपने लिखा होगा, कहीं पर एड्रेस लिखा होगा, बैंक में कहीं एड्रेस लिखा होगा, तो वहां पर होता है लैंडमार्क। लैंडमार्क का मतलब होता है कि आप उस क्षेत्र का एक ऐसा चिन्ह बताइए, एक ऐसा पॉइंट बताइए जहां पर हम आ सकें और आपको बुला सके और जिसके पास आपका घर हो, राइट। तो प्यारे बच्चों वो जो था ना एक बड़ा स्टोन क्या था, वो क्या था, एक लैंडमार्क था, ठीक है। क्या था बच्चों, लैंडमार्क था। तो यहां पर आपका जो आंसर होगा वो क्या होगा, डी। बहुत व्यवहारिक क्वेश्चन आपको मैं दे रहा हूं, बहुत व्यवहारिक, ठीक है ना। स्पेसिमेन वर्ड का जो मतलब होता है वो क्या होता है, नमूना, ठीक है, किसी चीज का एक उदाहरण टाइप, नमूना। सोविनर यहां पर एक वर्ड आया हुआ है, है ना। सोविनर हम लोग यादगार के लिए यूज करते हैं, मोन्यूमेंट के लिए, है ना, स्मृति चिन्ह, ठीक है, पीस आपको बताइए। तो यहां पर आपका जो आंसर होगा वो डी हो जाएगा। अब हम आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। और अगला क्वेश्चन हमसे कहा गया है, कह रहा है five, uh, fourteen kilometres dash not a short distance to reach my, to reach, uh, to reach to my office daily. बताओ अब अगला क्वेश्चन। बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार क्वेश्चन आप सभी लोगों के आप स्क्रीन पर ये रहा। यस यस यस, आंसर करें सारे बच्चे।
कम ऑन, डी, बहुत बढ़िया। थोड़ा तेजी से आंसर करो, जोश के साथ, एनर्जी के साथ आंसर करो, पूरी ताकत के साथ। यस, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी सर, लिख दीजिए सबका हिंदी। चलो हिंदी लिखते हुए चलेंगे, टेंशन मत लो, ठीक है। ये आप हिंदी लिख लीजिए इसका, इसी का बोल रहे होगे ना, इसका मतलब होता है बेटा नमूना, है ना, नमूना। और ये सोविनर होता है आपका जैसे यादगार के लिए, है ना, यादगार के लिए कोई स्मृति, स्मृति टाइप, है ना, स्मृति चिन्ह टाइप। लैंडमार्क आपका हो गया जो पर्टिकुलर चिन्ह होता है, ठीक है ना, लैंडमार्क, उस जगह का कोई खास पॉइंट, ठीक है। अच्छा, अब आप आ जाओ इस क्वेश्चन पर आते हैं प्यारे बच्चे। यहां पर आपसे कहा गया कि 14 kilometre dash not a short distance. अब देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो अगर आप देखोगे, आप बोलोगे सर 14 किलोमीटर के बारे में बात कर रहा है, है ना, 14 किलोमीटर्स। देखने में तो ऐसा लग रहा है कि ये नंबर प्लूरल है, तो हमें आर का यूज करना चाहिए, आर का यूज करना चाहिए। मगर आप आगे देखो उसने क्या कहा है, आ शॉर्ट डिस्टेंस। क्या कहा है, आ शॉर्ट डिस्टेंस। अब आप जरा ध्यान से देखो प्यारे बच्चों, अगर आप क्वेश्चन को पढ़ो ध्यान से, हमें हर क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़ना है। उसने कहा कि 14 किलोमीटर एक क्या था, कोई छोटी छोटा डिस्टेंस नहीं है, बहुत लंबी दूरी है। तो इसने 14 किलोमीटर को क्या बताया, आ शॉर्ट डिस्टेंस। मैं जोर दे रहा हूं इस पर, क्या बताया, आ शॉर्ट डिस्टेंस। क्या बताया प्यारे उसने, आ शॉर्ट डिस्टेंस, ठीक है। तो यानी कि इसने जब भी कोई भी वेट की बात हो, डिस्टेंस की बात हो, हाइट की बात हो, और उसको डेफिनेट बनाया जाए, उसको निश्चित बनाया जाए, क्या बनाया जाए, उसको निश्चित, है ना। जब उसको निश्चित बनाया जाता है तब आप हमेशा उसको सिंगुलर की तरह लेकर के चलते हैं। बात समझ में आ रही है प्यारे बच्चों आप लोगों को? तो इसीलिए 14 किलोमीटर क्या है, आप क्या बोलोगे, एक दूरी है, एक, एक छोटी दूरी नहीं है, क्योंकि नॉट का यूज वो कर रहा है। इसलिए आपका जो क्वेश्चन होगा वो क्या होगा, इज हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सब लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया, ठीक है भाई, क्लियर है बात। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आ जाइए। एवरीवन वाज ग्रेटली एश्योर। अब देखो बहुत बढ़िया चीज आपके सेट की, बहुत बढ़िया सेट की एक चीज कि आपके एग्जाम में जो नेवी का पेपर होता है, एयरफोर्स का पेपर होता है, उसमें एक टॉपिक होता है fixed preposition. Fixed preposition, fixed preposition, ये फेवरेट बन गया। और बल्कि आप लोगों का क्या, जो भी इंग्लिश का पेपर बना रहे हैं आज की डेट में, उनका ये बहुत पसंदीदा टॉपिक बन गया फिक्स्ड प्रीपोजिशन का। यहां से क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। अब ये वाला क्वेश्चन भी आपका वहीं से पूछा गया है, कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको याद करना है। बताओ, कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, सीधा लर्न करना है आप लोगों को। बताइए, शाबाश।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। जी जी बताओ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो बेटा, उसने आपसे कहा कि everyone was greatly assure dash Roshni awkward behaviour during the wedding ceremony. तो प्यारे बच्चों, यहां पर अगर मैं आपसे बात करूं तो एश्योर के साथ, एश्योर के साथ जो प्रीपोजिशन आती है वो होती है आपकी ऑफ। एश्योर ऑफ, किसी को भरोसा दिलाना, है ना, किसी को विश्वास दिलाने के लिए हम यूज करते हैं एश्योर ऑफ का, राइट। तो यहां पर जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा, ऑफ हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दीप, अब देखो मैंने फिक्स प्रीपोजिशन के बहुत सारे क्वेश्चन दिए हैं। मान लो मैं आपको डेली दो दो तीन तीन क्वेश्चन फिक्स प्रीपोजिशन के देता रहूं तो आपके तीस प्रैक्टिस सेट में हंड्रेड के आसपास क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे, तो आपका ये टॉपिक भी बड़ा अच्छा हो जाएगा। तो बहुत सोच समझ करके आपका प्रैक्टिस सेट बनाया गया है। ठीक है, चलो। Deepak agreed dash all my views but his parents did not. Okay okay, thank you so much भाई, थैंक यू सो मच बेटा। आप करोगे क्वालिफाई, जितने भी बच्चे यहाँ पर देख रहे हैं और अच्छा जाएगा। एग्रीड, बहुत बढ़िया। डी आ रहा है आंसर आपका, D, agreed to all my views. चलो बहुत बढ़िया, हाँ जी शाबाश। देखो प्यारे प्यारे बच्चों, अब हमारे सामने यहाँ पर वर्ड है Deepak agree dash all my views but his parent did not. Deepak मेरे सारे व्यूज से एग्री किया उसने, बट उसके पेरेंट्स ने नहीं किया। ओके, तो चलो समझते हैं। अब यहां पर हमारे सामने वर्ड है एग्री। एग्री के साथ आप दो तरह से प्रीपोजिशन यूज करते हो। एक तो होता है आपका विद, राइट, और एक होता है बेटा आपका टू। अब कहां विद आता है, कहां टू आता है, जरा ध्यान से समझना। जब आप किसी पर्सन से, जब आप किसी व्यक्ति से, समवन, समवन, जब आप किसी व्यक्ति से सहमत होते हैं, ठीक है ना, तब आप वहां पर यूज करते हैं एग्रीड विद। और जब आप किसी के व्यूज से, किसी के ओपिनियन से, किसी के, किसी के विचारों से, किसी के व्यूज से, या व्यूज लिख लीजिए, ओपिनियन लिख लीजिए, जैसे यहां पर व्यूज है, है ना, किसी के मत से, किसी के विचारों से अगर आप एग्री रहते हैं तो वहां पर आप क्या करते हैं, टू का यूज करते हैं। जैसे अभी क्वेश्चन में यही कहा गया कि दीपक एग्रीड, तो अब आप यहां पर क्या यूज करोगे बेटा, टू करोगे। सारे लोगों का आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा।
बहुत बढ़िया। हाँ भाई, ये बहुत बढ़िया बात है। जितने भी बच्चे सेशन में देख रहे हैं, मैं मैं चाहता हूं कि जितने बच्चे सेशन में हैं, आप सारे बच्चे, आपके टीचर आपके लिए कितनी मेहनत करते हैं ये आप लोग तो जानते हैं। एक टीचर के बाद दूसरा टीचर क्लास लेता है, पूरा आरडब्ल्यू परिवार आपके साथ लगा हुआ है। यूट्यूब पर आप सभी लोगों के लिए navy tradesman का स्पेशल बैच जो है यहाँ पर आप लोगों को दे दिया, और वो भी बिल्कुल free of cost, practice set आप लोगों के लिए। और आप सारे बच्चे अपने टीचर को सपोर्ट करें, ना केवल आप जिनकी क्लास देख रहे हैं, बाकी सभी टीचर जिनकी क्लास हो रही है सभी को सपोर्ट करें। जो भी टीचर आपके लिए क्लास लेकर के आ रहा है, आपके साथ मेहनत कर रहा है, पूरे घंटे लगातार जो है वो आपको पढ़ा रहा है, समझा रहा है, उसको सपोर्ट करें। और सपोर्ट करने का एक बहुत अच्छा तरीका यही होता है कि आप उसके सेशन को लाइक कर दें और क्लास के बाद उस क्लास के बारे में बताएं। तो बस टीचर को यही तो चाहिए भाई, हम आपको हमसे क्या चाहिए, हमें आपसे क्या चाहिए, यही तो आपका सपोर्ट। तो ये प्यार जो है वो बना के रहना रखना चाहिए। जितने बच्चे लाइव हैं, 390 बहुत बढ़िया नंबर है यहाँ पर लाइव का। लाइव और लाइक बराबर कर दिया करो, बहुत अच्छा लगता है, एक अलग ऊर्जा आ जाएगी, ठीक है ना, जरूरी भी है। अब देखिए ये हो गया हमारा क्वेश्चन, बहुत अच्छा आप लोगों ने आंसर किया। अब देखो वोकैब की तरफ, कितना बढ़िया सेट। अब वोकैब आ गई हमारी, तो वोकैब में पहला वर्ड हमारे सामने है एंटीपैथी। आपको एंटीपैथी का क्या बताना है? बेस्ट एक्सप्रेस। बेस्ट एक्सप्रेस का मतलब होता है सिनोनियम। तो आप सारे बच्चे यहां पर इसका सिनोनियम बताएंगे। चलो शाबाश, पहला क्वेश्चन आप सभी लोगों के लिए सिनोनियम का आंसर करेंगे सारे लोग जल्दी। हाँ जी, PDF आपको क्लास की, जैसा कि हमारे भाई ने आपको टाइप करके बताया है, ये आपको एप्लीकेशन पर मिल जाएगी, लिखा हुआ भी आ रहा है, मैंने भी आपको बता दिया। Thank you, thank you so much, thank you so much. हाँ चलो अब बताओ, एंटीपैथी, एंटीपैथी का सी आ रहा है? नहीं, बहुत बढ़िया। तो जितने लोगों का आंसर यहां पर आया है, क्या आया है बेटा? ऑप्शन बी, वो आंसर करेक्ट है। एंटीपैथी का मतलब क्या होता है? किसी चीज से घृणा, किसी चीज से घृणा, घृणा के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना, किसी चीज से घृणा के लिए क्या यूज करते हैं? एंटीपैथी। तो यहां पर हमारा जो आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? Option B. Clumsy word का मतलब है बेटा जो मूर्ख है, अनाड़ी है, है ना, स्टूपिड के लिए यूज करते हैं, स्टूपिड, राइट। एनोइंग का होता है किसी को तंग करना, तंग करने वाला, परेशान करने वाला, परेशान करने वाला। आज सुबह की क्लास में ये वर्ड कराया था मैंने, आज सुबह की ही क्लास में ये वर्ड था, जिसके लिए बहुत कमाल का आपको वर्ड दिया गया था, एक सम। ध्यान रखें सारे बच्चे, जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं यहाँ पर ट्रेड्समैन की, राइट, जितने बच्चे अभी नेवी का एग्जाम है जिन लोगों का, अगर आपके एग्जाम में लगभग 6 से 7 नंबर की आपको वोकैब देखने को मिलेगी। और मैं आपसे वादा करता हूं, अगर आपने सुबह 7 बजे इंग्लिश वोकेबलरी क्लास में आना शुरू कर दिया। जितने बच्चे नेवी की तैयारी कर रहे हैं ध्यान से सुन लीजिए, सुबह सात बजे आपको वोकैब मंथन क्लास में आना है। वोकैब आ गई ना अब, तो वोकैब के बारे में बात करता हूं। आपको सुबह सात बजे वोकैब मंथन क्लास में जरूर आना है, ध्यान रखिएगा। अगर आप वोकैब मंथन में आओगे तो आपकी वोकैब हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छी हो जाएगी, बहुत अच्छा कर लोगे आप। डेली सुबह सात बजे जुड़िए मेरे साथ। इसमें मैं आपको सिनोनियम, एंटोनियम, वन वर्ड और आपका ईडियम, ये चारों चीजें यहां पर मैं करा रहा हूं, जो आपके एग्जाम में चारों सेक्शन आएंगे, चारों सेक्शन आपको क्लास में मिलेंगे। क्लास का टेस्ट भी होगा, साप्ताहिक टेस्ट भी होगा वहां पर, ठीक है। तो सुबह सात बजे का टाइम नोट कर लीजिए। मुझे आप में से सारे बच्चे, जितने भी बच्चे कल सुबह सात बजे देखेंगे, एक बार प्रॉमिस लिख करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिए सारे बच्चे, अगर आपको सच में अपना एग्जाम क्वालिफाई करना है तो, क्योंकि पूरी शिद्दत से मेहनत करिए। मैं कहता हूं ना, मतलब या तो फोड़ दो या फिर छोड़ दो, बस वही वाली बात होनी चाहिए। तो अगर करना है तो सर आप बताओ क्या करें, हम वो करने के लिए तैयार हैं। तो बिल्कुल फोड़ देना पेपर आप लोगों को, ठीक है, क्लियर है बात? चलो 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 अगला क्वेश्चन देखते हैं। डल सेट, हाँ बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, वेरी नाइस। डल सेट, रात को आठ बजे मैथ का प्रैक्टिस सेट होगा। तीन सेट हो गए आपके, आपका रीजनिंग का हो गया, जीके जीएस का हो गया, इंग्लिश का हो रहा है, रात को आपका आठ बजे मैथ। बहुत बढ़िया। अब बताओ डल सेट, शाबाश, बहुत बढ़िया। प्यारे बच्चे डल सेट का भी आपको सिनोनियम बताना, इसका मतलब क्या होता है? मधुर। क्या होता है प्यारे बच्चे? मधुर, ठीक है। सिनोनियम चाहिए तो स्वीट आपका राइट आंसर यहां पर हो जाएगा, option A is the correct answer, ठीक है। आपका ऑप्शन आपका ए। डल का मतलब क्या होता है? जो उदास टाइप का है, है ना, डल है। हार्ड मतलब सख्त है, सोर मतलब खट्टा है, खट्टे के लिए यूज करते हैं, राइट, ठीक है। तो यहां पर आपका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्केन। आपको आर्केन का एंटोनियम बताना है, अपोजिट। चलो बताओ फटाफट से, बताइए। सी नहीं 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 नहीं, देखो मेरा प्यारे बच्चे ध्यान से सुनो बात को। प्यारे बच्चे आर्केन वर्ड का जो मतलब होता है वो होता है गुप्त।
ठीक है, आप जो मेरे को आंसर कर रहे हो इवेसिव, प्यारे बच्चों इवेसिव का मतलब होता है डिफाल्केशन। क्या मतलब होता है इसका? डिफाल्केशन। ठीक है, डिफाल्केशन का मतलब होता है जो कपट है, है ना, जो कपटपूर्ण है, जो गलत है, उसको बोलते हैं, राइट। तो आर्किन का मतलब गुप्त, गुप्त होता है, यानी कि जो सीक्रेट है, है ना, यानी कि जो आप ये कह सकते हो कि अगर आपसे सिनोनियम पूछता तो आप ऑप्शन डी के साथ जा सकते थे, ऑप्शन डी के साथ, मगर आपसे एंटोनियम पूछा है तो आप किस पर जाओगे? पब्लिक पर। तो ऑप्शन ए आपका राइट आंसर यहाँ पर बन जाएगा। क्लियर हो रही है बात आप सारे बच्चों को? क्लियर हो रही है बात? ऑप्शन आपका डी यहाँ राइट आंसर बन जाएगा। ठीक है, हम्म, डी, डी नहीं सॉरी ए, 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 ए आपका राइट आंसर बन जाएगा। हाँ बिल्कुल सही, ए जी। सबका हिंदी लिख देता हूं, देखो कपटपूर्ण, कपटपूर्ण, देखो जो जरूरी है हिंदी लिखना वो मैं लिख देता हूं। अब देखो सीक्रेट का मैंने यहां पर लिख दिया गुप्त होता है। अब डार्क का मतलब अंधेरा होता है, तो थोड़ा सा ये जो है ना आप सारे बच्चे, अब मैं ये लिखूंगा ना इसका मतलब अंधेरा, तो वो थोड़ा सा ऐसा लगता है कि बच्चों आपको इतना तो पता ही होगा, अंधेरा, डार्क को अंधेरा बोलते हैं ना। तो जो भी ऐसा वर्ड मेरे को लग रहा है कि अरे यार ये टफ है, तो देखो मैंने खुद ही ऐसा सिनोनिम भी लिख दिया, उसका हिंदी भी लिख दिया है ना। चलो बिल्कुल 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 सब तैयार होगा, टेंशन मत लो आप। आपके सामने यहाँ नेक्स्ट वर्ड है अब्रिज। आपको अब्रिज का यहाँ पर क्या बताना है? अपोजिट। चलो अपोजिट बताओ, कम ऑन, अपोजिट बताना है आपको यहाँ पर। चलो सी बहुत बढ़िया, ए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलो सब बच्चे आंसर करें, सुना ध्यान से। अब्रिज का मतलब क्या होता है बच्चों? किसी भी चीज के आकार को, साइज को छोटा करना, या फिर आप बोल सकते हैं उसको कम करना, कम करना या फिर छोटा करना। हमें क्या चाहिए बच्चे? इसका अपोजिट। तो अपोजिट क्या बनेगा इसका? किसी चीज को बड़ा करना, किसी चीज को खींचना, अपोजिट चाहिए ना। तो ऑप्शन ए स्ट्रेच, यानी कि खींचना, लंबा करना, खींचना या फिर लंबा करना, इसका क्या बन जाएगा? अपोजिट बन जाएगा, राइट। अब देखिए अगर मैं ऑप्शन पे जाऊं तो यहां पर कर्टेल नजर आ रहा है। कर्टेल का मतलब भी क्या होता है? छोटा करना, कम करना। तो कर्टेल का मतलब भी क्या होता है प्यारे बच्चे? कम करना।
राइट, कम करना, ठीक है। पैसिफाई का मतलब होता है बच्चे शांत करना, शांत करना, किसी चीज को शांत करना। वॉयलेट का मतलब है कि किसी चीज को एक तरीके से किसी चीज का उल्लंघन करना, जैसे वॉयलेशन आपने सुना होगा, उल्लंघन करने के लिए यूज करते हैं, उल्लंघन करना, उल्लंघन करना, ठीक है, उल्लंघन करना है ना, किसी चीज को डिसओबे कर देना, है ना, किसी चीज को मानना नहीं, डिसओबे करना, उसको डिसओबे करना, या फिर इंट्रूड करना, जबरदस्ती जो है वो प्रवेश करना, नियमों को तोड़ना, ये सारे इसके मीनिंग हो सकते हैं। नोट कर लीजिए आप सारे बच्चे, बहुत काम आएंगे ये सारे वर्ड आपके। हाँ जी, इसका PDF आपको RWA application पर मिल जाएगा, प्रैक्टिस सेट वाले सेक्शन में, ठीक है। और बताओ, ठीक है, क्लियर है बात। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब यहां पर आपके सामने आ गया वन वर्ड, बताओ वन वर्ड का आंसर क्या होगा। थोड़ा जल्दी चलो यार, आगे हमें पैसेज भी करना है, थोड़ा सा स्पीड खींचो भाई, जल्दी से स्पीड खींचो थोड़ी सी, है ना, थोड़ा स्पीड लेकर चलते हैं। गार्लैंड ऑफ फ्लावर्स, सारे बच्चे मुझे फटाफट से बताइए, जल्दी से बताएं फटाफट से, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। थोड़ा सा स्पीड खींचनी पड़ेगी क्योंकि मैं पैसेज भी करना है बेटा अभी, फटाफट से बताओ। Garland of flowers, option A bouquet नहीं होगा। प्यारे बच्चों गार्लैंड ऑफ फ्लावर को हम लोग बोलते हैं पुष्पमाला, पुष्पमाला। क्या जानना चाह रहा है वो? पुष्पमाला जानना चाह रहा है। तो आपका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा? रेत। रेत को हम लोग पुष्पमाला बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पुष्पमाला। ऑप्शन बी आपका यहां करेक्ट आंसर बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने है वन वर्ड का ही, कह रहा है a doctor who specialise in the disease, ये आई नहीं है, इसको इन कर लीजिए, in the disease of eyes. अब आपको बताना है एक ऐसा डॉक्टर जो आंखों में विशेषज्ञ हो, यानी कि नेत्र रोग विशेषज्ञ। बताइए नेत्र रोग विशेषज्ञ, कम ऑन, क्या होगा? शाबाश, ऑप्शन बी ए ऑप्टिमिस्ट। ना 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 जी ना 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 ना, ऑप्शन आपका यहां जो राइट आंसर होगा, जो बच्चे ए आंसर कर रहे हैं वो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट बोलते हैं उसको, क्या बोलते हैं? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। इसको बोला जाता है नेत्र रोग विशेषज्ञ, नेत्र रोग विशेषज्ञ, नेत्र रोग विशेषज्ञ, ठीक है साहब। ऑप्टिमिस्ट जो आप आंसर कर रहे हो इसका मतलब होता है आशावादी, आशावादी जो हमेशा पॉजिटिव रहता हो, ठीक है। ऑप्टिशियन कौन होता है? जो चश्मा बनाता है। और ऑर्थोडोंटिस्ट होता है जो दांतों का दंत रोग, दंत रोग विशेषज्ञ, ठीक है बच्चे, क्लियर है। आगे बढ़ जाते हैं। अब आपको एक क्वेश्चन मिलेगा आपके एग्जाम में, एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन स्पेलिंग एरर का, आपको सही स्पेलिंग बतानी है, इसमें से कौन सी स्पेलिंग सही है, बताओ।
बेटा इसके बारे में आप जो है वो धर्मेंद्र सर आपको बताएंगे बहुत अच्छे तरीके से, पीएसएल के बारे में। हाँ मैं उनको बता दूंगा, ये वाला मैसेज आपका वो आपको बता देंगे, ठीक है। इसके ऊपर भी एक वीडियो लेकर के आ जाएंगे जिन बच्चों का ये है आना है पीएसएल। बताओ, बहुत बढ़िया। अब कली की स्पेलिंग बतानी है, बिल्कुल सही जवाब। कली की स्पेलिंग क्या होती है? ये होती है C O double L E A G U E U E, ठीक है। कली की स्पेलिंग आपकी ये होती है, ठीक है। अब इसको याद करने का तरीका मैं आपको बताता हूं। देखो ये भी आपको मैं समझा दूंगा। कली को याद करने का तरीका, पहले सी ओ एल याद कर लो। इसका मतलब क्या होता है? सहकर्मी, जो साथ काम करते हैं, सहकर्मी जो साथ काम करते हैं, ठीक है। कलीग को याद करने का तरीका सी ओ एल, उसके बाद आप क्या इस तरीके से याद कर लीजिए एल ई ए जी, ठीक है। उसके बाद तीसरी स्पेलिंग क्या बचती है? यू ई। बस आप एक दो बार इस तरीके से लिख लिख के देखो, आप जब भी आपको कोई भी स्पेलिंग याद करनी हो ऐसे तोड़ कर याद करो, ये सबसे अच्छा तरीका है आपको याद करने का, ठीक है प्यारे बच्चों। कलीग, तो आप कभी नहीं भूलोगे इस मेथड से। अब आपके सामने एक सेंटेंस रीअरेंजमेंट के क्वेश्चन भी आपको मिलेंगे, जिसको आप पी क्यू आर एस के नाम से भी जानते हैं। अब आपके सामने ये वर्ड है ग्लोबल वार्मिंग। अब आपको ग्लोबल वार्मिंग वर्ड से ये वर्ड आपस में जोड़ने हैं, यानी कि पहले पी आएगा, क्यू आएगा, आर आएगा, और एक सेंटेंस पूरा बनाना है। बनाओ बनाओ, पहला वर्ड यही रहेगा, उसके बाद आपको जोड़ना है। और बहुत आसान है, बहुत आसान, मैं कह रहा हूं बहुत हलवा क्वेश्चन है आपके लिए, कर दोगे? बताओ जल्दी जल्दी बताओ। बी अभी बताता हूँ, टाइम भी बताऊंगा सबका, टेंशन मत लो, जल्दी जल्दी बताओ फटाफट। हाँ जी, ए, ऑप्शन ए, ए आ रहा है, चलो ए चेक करते हैं। देखो global warming is the steady, steady का मतलब लगातार, मतलब लगातार चलने वाला है ना। Global warming is the steady and continuous rise in the level of, तो जिन्होंने बताया पी, सबसे पहले क्या आएगा? ग्लोबल वार्मिंग, सब्जेक्ट के बाद वर्ब यूज करोगे तो ये रही verb. The global warming is the steady and continuous rise in the, किसमें, किसमें ऊपर जाएगा, क्या ऊपर जाएगा? लेवल ऊपर जाएगा। तो क्यू के बाद क्या आएगा? पी आएगा, क्यू और पी सबसे पहले, सॉरी पी आएगा सबसे पहले, उसके बाद एंड आर, आर आ जाएगा, आर के बाद क्या आएगा आपका? Q, P R Q, option आपका ए राइट आंसर होगा। Global warming is the steady and continuous rise in the level of temperature, option A is the correct answer. जितने बच्चों ने ये बताया बहुत शानदार, बहुत शानदार, बहुत बढ़िया। पी आर क्यू करेक्ट है, पी आर क्यू बिल्कुल सही है। अब आप ऐसा ही क्वेश्चन और बनाइए, ऐसा क्वेश्चन और देता हूं, दूसरा बनाइए फटाफट से, कितना अच्छा और कितना आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट।
हाँ बहुत बढ़िया। इनोसेंट आपका नाम जो भी है, इनोसेंट भूत, भाई थोड़ा नाम अच्छा रखो यार, है ना, ताकि क्लास में लेने में भी अच्छा लगे, है ना। अब ऐसा लग रहा है कि हम जो है वो नाइनटीन ट्वेंटी की क्लास ले रहे हैं जिसमें एक भूत आएगा पीछे से, तो मैं बोलूँगा भाई इनोसेंट बॉय है, तो यार थोड़े अच्छे नाम रखो जो मम्मी पापा ने रखे हैं आपके नाम। सोचिए आपकी शादी हो रही है और लड़के में लड़के का नाम क्या है, इनोसेंट भूत वर्सेस सॉरी वेड्स कोमल सुहानी, जो भी आप जिससे भी आपकी शादी हो, तो शादी वाले जो हैं वो भग जाएंगे, ये तो भूतों की बारात है भाई, यहाँ तो भाग जाओ, है ना। तो अच्छे अच्छे नाम रखा करें अपने मेल आईडी पर, ताकि टीचर भी नाम आपका क्लास में ले सके अच्छे तरीके से। कई बार क्या होता है बहुत सारे बच्चों के बड़े अजीब नाम होते हैं और बड़े बड़े अच्छे बच्चे भी होते हैं, वो बहुत अच्छे आंसर करते हैं पर नाम नहीं ले पाते उनके, क्यों? क्योंकि उनके नाम ही इतने खतरनाक होते हैं मेल आईडी के, है ना। चलो अब देखो बहुत आसान क्वेश्चन, सबका बी आ रहा है, चलो चेक करते हैं। कह रहा है एजुकेशन इज, एजुकेशन क्या है, एक महत्वपूर्ण माध्यम है, बिल्कुल सही। अगर आपने आर से शुरुआत करी है तो बहुत ही बढ़िया शुरुआत है आप लोगों की। अब देखो जैसी मैंने आर से शुरुआत करी मुझे आंसर मिल गया, मगर फिर भी इसको पूरा करते हैं। Education is an important medium, किस चीज का मीडियम है, ऑफ एक्वायरिंग, क्या एक्वायर करना, स्किल और नॉलेज को। तो यानी कि क्या आएगा, इसके बाद आर, आर के बाद आपका पी और उसके बाद क्यू, तो आर पी क्यू, ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है भाई, क्लियर है बात, बी आपका राइट है, सब बच्चों का बी आ रहा है, बहुत अच्छी बात है, बिल्कुल सही जवाब। अब नेक्स्ट देखते हैं, एक और क्वेश्चन आपका पी क्यू आर एस का ये रहा, आंसर करो सारे बच्चे जल्दी। एक और क्वेश्चन, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, टेंशन मत लो। वेरी नाइस वेरी नाइस बेटा। देखो आपसे क्या कहा गया है कि यार गुड हेल्थ इज इंपॉर्टेंट, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहले हम किससे शुरुआत करेंगे, आर से करेंगे। गुड हेल्थ क्या इंपॉर्टेंट है, बिकॉज अ हेल्दी मैन, एक स्वस्थ आदमी इंजॉय करता है, can enjoy great happiness during his life time. अपने पूरे लम पूरे अपने जीवन काल में वो क्या करता है, अगर कोई इंसान स्वस्थ है तो वो बहुत खुश रहता है, बहुत एंजॉय करता है। तो यही बात कही गई है। तो सबसे पहले क्या आएगा बेटा, आपका आर आ जाएगा। A good health is important because a healthy यानी कि क्यू, उसके बाद आप पी का यूज करेंगे, तो R Q P, R Q P option A, जिसका भी ए है बिल्कुल सही है, जिसका भी ए है बिल्कुल करेक्ट है। बहुत शानदार, बहुत शानदार आपका आंसर यहाँ पर आया है। अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ, और ये है आपका इडियम्स एंड फ्रेजेस। तो पहला क्वेश्चन आपका मुहावरे का ये रहा। तो देखो कितना अच्छा सेट है, हर चीज यहां पर आपको दी गई है, बनाई जा रही है। चलो बताओ, अब पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने, बताओ, शाबाश।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ऑप्शन ए। देखो बेटा, कॉक एंड बुल स्टोरी का मतलब होता है, जैसे आपने गांव में सुना होगा, जब रात में ना गांव गांव में जाओ गए, जैसे बहुत सारे लोग गांव से ही बिलोंग करते हैं, जैसे हम भाई मेरठ में जब हम गांव में जाते हैं अपने, तो हमारे मामा लोग, सभी के मामा लोग बड़ा परेशान करते हैं, बड़ा तंग करते हैं। तो क्या रात के टाइम हम सारे लोग भांजे वांजे सब भाई बहन इकट्ठे हो गए, मामा जी कहानी कहानी सुनाते हैं, और उनकी कहानी हमेशा एक ही होती है, भूत वाली, कि लला हम पानी देने गए थे खेत में, फिर क्या हुआ, हम चल रहे थे, रात के दो बज रहे थे, हम पानी देकर घर लौट रहे थे, तभी हमने देखा कि एक आदमी ने हमें आवाज़ लगाई, ओ भाई साहब जरा यहाँ आना। हम उसके पास गए, ठीक है, तो उसने क्या काम करा, क्या मांगी, बीड़ी मांगी। एक तो भूत मुझे आज तक समझ में नहीं आया, बीड़ी ही क्यों मांगता है हमेशा, और कुछ क्यों नहीं मांगता। आज के जमाने में पिज्जा मांगना चाहिए, बर्गर मांगना चाहिए, वो हमेशा बीड़ी ही मांगता है। फिर उसके बाद होता है जो हमारा बंदा होता है, है ना, और तुमने एक चीज और सुनी होगी, इतनी इतनी फेंकते हैं कि भाई उस बंदे को जमीन में उल्टा गाड़ दिया। अब भाई किसी बंदे को अगर तुम उल्टा गाड़ दोगे क्या वो बचेगा? नहीं। मगर भाई तुम्हें पता है कितनी काल्पनिक स्टोरी होती है, है ना। तो समझ में आ रही है बात। तो कैसी कहानी सुनाते हैं घर वाले, गांव वाले हमारे, शाम को जब जाते हैं मामा मामा वाले, हम हमारे जो मामा वाले लोग होते हैं, मतलब मामा वगैरह, यही हमें काल्पनिक कहानी सुनाते हैं। तो ऐसी स्टोरीज को क्या कहा जाता है, कॉक एंड बुल स्टोरी, यानी कि बस काल्पनिक है, सच में ऐसा कुछ नहीं हुआ, ठीक है। वो आपको इसलिए सुनाते हैं क्योंकि मामा भांजे का एक अलग ही बॉन्ड है, परेशान करने वाला, एक दूसरे को तंग करने वाला, वो इसलिए आपको सुनाते हैं ताकि आप रात भर डरो, है ना, और ढंग से सो ना पाओ, ठीक है ना। हाँ अच्छा अच्छा अच्छा, चलो खैर ठीक है, तो हमें तो याद कराना, आप कभी नहीं भूलोगे आप, है ना। अ ग्रीन हॉर्न, इसका बताइए, बताइए अगला क्वेश्चन, ग्रीन हॉर्न। अब आपके सामने यहाँ क्वेश्चन है ग्रीन हॉर्न, इसका आपको क्या बताना है, मीनिंग बताना है, सिनोनिम बताना है, बताइए क्या होगा। ग्रीन हॉर्न, कम ऑन जल्दी बताइए, बढ़िया क्वेश्चन है आपके सामने, बताइए क्या आंसर होगा बेटा? बी, ए, बहुत शानदार। देखो ग्रीन हॉर्न का मतलब क्या होता है, जो नौ सिखिया है, जो नौ सिखिया है, जो नौ सिखिया है, नया है, जो नौ सिखिया है। तो आपका ऑप्शन ए यहां राइट आंसर हो जाएगा, जो नया है, जो इनएक्सपीरियंस है, ठीक है ना। आप हिंदी चाहे इसकी चाहे तो इसकी भी लिख लीजिएगा, काल्पनिक, काल्पनिक है ना, काल्पनिक कहानी, काल्पनिक कहानी है ना, काल्पनिक कहानी, इसको हम लोग बोलते हैं कॉक एंड बुल स्टोरी, ठीक है। तो ये हो गया आपका नौसिखिया जो नया है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अब आपके सामने एक क्वेश्चन मैंने यहाँ पर सेंटेंस इंप्रूवमेंट का भी दिया है, तो आपको ये बताना है कि ये जो अंडरलाइन वाला पार्ट है क्या आप इसको इंप्रूव कर सकते हो, और अगर इंप्रूव कर सकते हो तो पहला, दूसरा, तीसरा, इसमें से कौन सा ऑप्शन आप लोगे। और अगर आपको लगता है कि ये सही है तो आप ऑप्शन डी के साथ भी जा सकते हो। तो बताइए क्या आंसर होगा। एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन आपको यहां से भी देखने को मिलेंगे, बताओ, शाबाश, come on, very nice, very nice.
बहुत बढ़िया। प्यारे बच्चों, आपने अगर इस सीरीज को कंप्लीट किया तो आपके पंद्रह क्वेश्चन आपके सेट से फंसेंगे, क्योंकि क्वेश्चन ही मैं इतने प्यारे लेकर के आ रहा हूँ, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन। आपने इन क्वेश्चन पे ही कमांड बना ली ना, तो आपके फिफ्टीन प्लस क्वेश्चन कहीं नहीं गए आपके लिए, आपके एग्जाम में। बहुत बढ़िया। इनडिफरेंट के साथ हम लोग यूज करते हैं बेटा preposition to. My brother is indifferent to whatever I say, मैं उसको जो भी कहता हूं वो उसको बिल्कुल इग्नोर कर देता है। इनडिफरेंट का मतलब होता है किसी चीज के प्रति उदासीन होना। उदासीन मतलब कि उसका, उसको बिल्कुल भी ध्यान ना देना, तवज्जो ना देना, उदासीन, न्यूट्रल रहना, ठीक है ना। तो यहां पर आपका क्या हो जाएगा, सी राइट आंसर। अभी इसके बाद क्या है, पैसेज है। पैसेज, तो पैसेज है हमारे सामने और पांच क्वेश्चन हमारे पास, क्योंकि आपके एग्जाम में पैसेज भी आ सकता है और क्लोज भी। तो आपके सामने यहाँ पर पैसेज है, आप सारे बच्चे पैसेज को पढ़िए। दो मिनट आपके पास है, सिर्फ और सिर्फ दो मिनट, ठीक है। इस पैसेज को अच्छे से पढ़ लीजिए बहुत बढ़िया तरीके से, और इसके जो आंसर्स हैं वो मैं आपको अभी बताऊंगा और समझाऊंगा मैं इसको कल, क्योंकि क्लास का हमारे पास दो से तीन मिनट बचे हैं। तो आप सारे बच्चे इस पैसेज को पढ़िए, दो मिनट का आपके पास समय है, जल्दी से फटाफट से पैसेज पढ़िए और इसके बाद मैं इसके आंसर दूंगा, समझाऊंगा मैं आपको इसको कल, क्योंकि बहुत अच्छे से समझाऊंगा मैं आप लोगों को, एक एक चीज अच्छे से बताऊंगा। चलो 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 जल्दी जल्दी करो फटाफट से। जब आप इसको पढ़ लें तो मुझे बता दें, कमेंट बॉक्स में लिख दें सर डन। क्या लिख दोगे? सर डन, मतलब हो गया। जब आप इसको पढ़ लें तो प्लीज इस चीज को लिख दीजिए कमेंट बॉक्स में। शाबाश करो बेटा, बेटा सब कराएंगे। एक तो सारे बच्चे कल सुबह से वोकैब की क्लास में आना शुरू कर दीजिए, सुबह सात बजे पूरी प्रॉपर क्लास चलती है, पूरी बेहतरीन क्लास, सिनोनिम एंटोनियम सब कुछ आपको वहां पर मिलेगा। चाहे तो आप आज की क्लास जाकर देख भी सकते हैं, दो दिन हुए हैं, डे वन और डे टू, दोनों दिन की क्लास आप जाकर दे सकते हैं। प्लेलिस्ट बनी हुई है चैनल पर, प्लेलिस्ट हमारी बनी हुई है, जाकर के देख भी सकते हैं आप उस क्लास को। हाँ जी, आगे से हटो, जी जी हट गए, डन। कुछ बच्चों ने डन लिखना शुरू कर दिया है। चलो बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, शाबाश। PDF की टेंशन मत लो, PDF पहुंच जाएगा आपके पास। हो गया। अब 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 आपके कमेंट आ रहे हैं गरिमा जी, आपके कमेंट सुन रहा हूं मैं, देख रहा हूं। चलो हो गया, चलो हाँ बेटा डेली प्रैक्टिस सेट होगा। अब आपके सामने यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, इसका आंसर दीजिए, फिर आपने कर लिया तो समझाऊंगा मैं आपको इसको कल, क्योंकि बहुत अच्छे समझाऊंगा, पंद्रह मिनट लगेंगे कम से कम, दस से पंद्रह मिनट। पहले आप आंसर लिख लो आज, ताकि पूरा सेट आपका कंप्लीट हो जाए। बेटा मेरा नाम अनुज है, अनुज सर। पता उसका आंसर क्या होगा? बी। हम्म, अच्छा, ये बात केवल पुअर अरब को पता थी। जी, जिसने आंसर किया है सी, बिल्कुल सही जवाब है। केवल ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। वो क्यों होगा ये हम कल जानेंगे। Next, the Arab gave the caliph, caliph कौन था? जो राजा था, उत्तराधिकारी, ठीक है। The the Arab gave the caliph dash water to drink without knowing. कैसा पानी दे दिया था उसने उसको? हाँ, इसी वाले चैनल पर चलती है सुबह सात बजे। एक बार आप जाइए प्लेलिस्ट में जाइए, आपको सेशन मिल जाएंगे। और कल से सुबह सात बजे आपको आना है। मैं बार बार इस चीज़ पे जोर दे रहा हूँ, कुछ तो बढ़िया होगा आप लोगों के लिए। आना एनिमेशन के साथ, ट्रिक के साथ हम क्लास को कवर करते हैं। एनिमेशन और ट्रिक होती है उसमें, ठीक है। हाँ बेटा, उसी से क्वेश्चन आपके फंसेंगे ज़्यादातर क्वेश्चन। जी बिल्कुल सही जवाब, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, अगला question, just a leather water, leather bottle of water, ये ऐड कर लीजिएगा। अब बताओ, बहुत बढ़िया। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए गरिमा जी, और वहाँ आपको हर एक चीज़ की प्रिपरेशन देखने को मिलेगी जो डिफेंस एग्जाम है। आर्मी के लिए टेक्निकल क्लासेस चल रही हैं, सारी क्लासेस चल रही हैं आर्मी की, टेक एंट्री की है ना, और नॉन टेक की सारी क्लास चल रही है। आप एक बार जाइए चैनल को विजिट करिए, आप हमारे नए हैं, आप विजिट करिए, फिर देखिए आपको क्या नहीं मिलता, सब कुछ मिलेगा। जी बिल्कुल सही जवाब सी। नेक्स्ट, जल्दी जल्दी से फटाफट फटाफट फटाफट, एक मिनट हमारे पास है। ये ये ना यहाँ पर, ये यहाँ पर फिल इन द ब्लैंक है, यहाँ पर आपको फिल करना है। हम्म बताओ बताओ बताओ। C was eager to share, उसने किसी के साथ शेयर नहीं किया था। नेक्स्ट, लास्ट क्वेश्चन। अब आप सारे बच्चे इन क्वेश्चंस का आंसर जानने के लिए कल की क्लास में जरूर आना। कल हमारी क्लास एक बजे होगी, ठीक है, और पूरा टाइम टेबल आपको मैं अभी दोबारा बताता हूँ, तो सुन लीजिएगा जरा ध्यान से। डिसगस्ट, क्या आंसर होगा? डिसगस्ट। अब आप एक बार फटाफट से टाइम टेबल, जो बच्चे अभी अभी आए हैं क्लास में, सुन लीजिए। हमारा Indian Navy Tradesman का एक यूट्यूब पर फ्री प्रैक्टिस बैच चालू हुआ है, जो आज से ही शुरू हुआ है, जिसमें सुबह ग्यारह बजे रीजनिंग की क्लास होती है, उसके बाद जीएस की क्लास होती है दोपहर को बारह बजे, इंग्लिश की क्लास होती है एक बजे, और रात को मैथ की क्लास। अब सारे बच्चे रात को मैथ की क्लास में जरूर जाएंगे प्रैक्टिस सेट करने, ठीक है भाई।
और मुझे कल सुबह आप लोग मिलेंगे वोकैब की क्लास में, ठीक है बेटा। अब ये हमारा प्रैक्टिस सेट कंप्लीट होता है, आपका इसको PDF मिल जाएगा हमारी एप्लीकेशन पर। अब सुन लीजिएगा जरा ध्यान से, जो मेरी डिमांड अभी तक मैंने आपको पूरी जान लगा के पढ़ाया, सारे बच्चे इस क्लास के बाद कमेंट करके जरूर बताना कि आपको आज का प्रैक्टिस सेट कैसा लगा। एक एक क्वेश्चन को समझाया गया, हर एक ऑप्शन को आपको बताया गया। और अगर आपने 30 दिन मेरे साथ ऐसा काम किया, लगातार पढ़े, तो 30 दिन के बाद हम लोग रखेंगे एक शानदार वाली मैराथन क्लास, मजा आ जाएगा, समझ लीजिए सब कुछ आपका यहीं से फंसेगा, आप सच में फैन हो जाओगे इस क्लास के, ठीक है। मगर आपको रेगुलर आना है। देखिए एक चीज मैं आपसे बोलता हूं, अगर आपको कामयाब होना है तो बस एक चीज ले आइए अपने अंदर, मेहनती हो आप, मगर रेगुलरिटी टूट जाती है आपकी, वहीं मात खा जाते हो। रेगुलर रहिए आप टीचर के साथ, अपने साथ, अपने पढ़ाई के साथ, ठीक है। Thank you so much. जाते टाइम लव you all, बहुत सारा प्यार आप सभी को। कल मिलते हैं सुबह 7 बजे, और ये इस टाइम टेबल को आप फॉलो जरूर कीजिएगा। Thank you so much, जय हिंद।